Hello guys, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट पूनम। दोस्तों, आज हम जिस कहानी के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं वो इस साल ही यानी कि दो हज़ार बाईस में रिलीज हुई है। ये मूवी दो हज़ार नौ में रिलीज हुई ऑर्फन मूवी का सीक्वल है और उसका नाम है orphan first kill. ज़्यादा देर न करते हुए चलते हैं सीधे मूवी की तरफ। मूवी के पहले सीन में हमें दो हज़ार सात का एस्टोनिया का सीन दिखाते हैं, जिसमें एक औरत मेंटल हॉस्पिटल में जॉब करने के लिए जा रही है और उसका नाम होता है एना। आगे दिखाते हैं कि हॉस्पिटल के गेट पर उसकी चेकिंग होती है। उसके बाद वहाँ के डॉक्टर्स आकर उसे उस हॉस्पिटल के सब रूल्स समझाते हैं। तभी एक लड़का भागकर डॉक्टर के पास आता है और बोलता है कि लीना भाग गई। डॉक्टर अलर्ट अलार्म बजा देते हैं, जिससे सब अलर्ट हो जाते हैं और डॉक्टर सबसे कहते हैं कि छुप जाओ। एना डॉक्टर से लीना के बारे में पूछती है। तब डॉक्टर उसे बताते हैं कि लीना इकतीस साल की एक औरत है, पर वो बच्ची जैसे ही दिखती है और वो बहुत भयानक है, किसी पर भी हमला कर देती है। डॉक्टर लीना से एक रूम में छुपने के लिए बोलते हैं। लीना एक रूम में जाती है छुपने के लिए, तो वहाँ उसे एक छोटी बच्ची नजर आती है। लीना उसे पूछती है, तुम क्या कर रही हो? तो वो छोटी बच्ची बताती है कि वो खुद की पेंटिंग बना रही है। उसका नाम पूछने पर वो बोलती है लीना। ये सुनकर एना बहुत डर जाती है और लीना एना पर हमला करने लगती है, पर तभी वह सिक्योरिटी आकर एना को बचा लेते हैं और लीना को पकड़ते हैं। डॉक्टर्स एना को बोलते हैं कि लीना बहुत शातिर दिमाग वाली औरत है, उसे मेकअप करना बहुत अच्छे तरीके से आता है, जिससे वो आसानी से अपना रूप बदल देती है और बच्चों का रूप लेकर किसी भी फैमिली में घुस जाती है और सब फैमिली को बर्बाद कर देती है। अगले सीन में दिखाते हैं कि लीना पेशेंट्स की पेंटिंग का क्लास ले रही होती है और एना वह आकर चुपके से उसे देखती है। तो लीना अपने एक पागल पेशेंट को एना पर हमला करने के लिए बोलती है, पर सिक्योरिटी वहां आकर उस पेशेंट को पकड़ते हैं। लीना ने उस पागल पेशेंट को अच्छे तरीके से ट्रेन किया था। वो पागल औरत लीना के इशारों पे काम करती थी। आगे दिखाते हैं कि लीना एक कमरे में होती है और उस पर नजर रखने के लिए एक गार्ड होता है, जो लीना से बोलता है कि मैंने तुम्हारे लिए कुछ गिफ्ट लाया है। वो गिफ्ट देखकर लीना बहुत खुश हो जाती है और उस गार्ड से बोलती है कि मुझे भी तुम्हारे लिए कुछ करना है, पर इसके लिए तुम्हें अंदर आना पड़ेगा। वो गार्ड बिना कुछ सोचे समझे अंदर जाता है। तभी लीना उस गार्ड के सर को दीवार पर पटक पटक के मारती है और वो मर जाता है। यह लीना अपने कपड़े बैग में भर के वहां से भागती है और भागते वक्त दरवाजा खोलने के लिए कार्ड भी साथ लेती है, पर आगे जाकर उसे एक गार्ड रोकता है, पर तभी वह उसकी ट्रेन हुई पागल औरत खड़ी होती है। लीना उसे गार्ड को मारने के लिए इशारा करती है।
वो पागल औरत गार्ड पर हमला कर देती है। तभी लीना वहां से भाग जाती है और बाहर जाकर दिखाते हैं कि लीना एना के गाड़ी के सामने खड़ी है। लीना को देखकर एना बहुत डर जाती है और बाहर निकलती है तो लीना अचानक से गायब हो जाती है। ये बताने के लिए एना फिर से हॉस्पिटल जाती है। डॉक्टर सभी सी C T V footage check करते हैं पर उनको लीना कहीं नहीं दिखाई देती और उसे पकड़ना अब बहुत मुश्किल है, ऐसा डॉक्टर एना से बोलते हैं। एना इस घटना से बहुत डर जाती है और डॉक्टर से कहती है कि मैं यहाँ पे जॉब नहीं कर सकती और वो रिजाइन कर देती है और बहुत परेशान होकर अपने घर जाती है। वो घर का दरवाज़ा खोलती है, तभी उसे गाड़ी की डिक्की खोलने का आवाज़ आता है। एना देखने के लिए जाती है तो वहाँ कोई भी नहीं होता। आगे दिखाते हैं कि एना दरवाज़ा खोलकर घर के अंदर जाने ही लगती है, तभी आगे वो लीना को देखती है और लीना एना पर हमला कर देती है और उसे मार देती है और अपने आप को क्लीन करती है। उसके बाद वो नेट पर मिसिंग लड़कियों की तस्वीर ढूंढती है जिसमें वो उस लड़की का रूप लेकर उसके घर रह सके। आखिर में उसे एक लड़की मिलती है जिसका फेस लीना से मिलता था और वो लड़की कुछ साल पहले गायब हो गई थी और उसका नाम होता है एस्टर। लीना एस्टर की तरह तैयार हो जाती है और एक पुलिस स्टेशन के सामने जाकर बैठ जाती है। पुलिस उसे पूछते हैं तो वो उसका नाम
एस्टर है ऐसा बोलती है।
एस्टर एक बहुत रिच बाप की बेटी थी। उसके माता पिता का नाम होता है एलन और ट्रिशिया और उनका यंग बेटा होता है जो तलवारबाजी में तरबेज था। एलन एक बहुत बड़ा पेंटर होता है और ये सब फैमिली अमेरिका में रहते हैं। अगले सीन में दिखाते हैं कि पुलिस एलन को उसकी बेटी के बारे में बताते हैं। ये सुनकर एलन बहुत खुश हो जाता है और वो ट्रिशिया को उसे लाने के लिए बोलता है। एस्टर को देखकर ट्रिशिया बहुत खुश हो जाती है और उसे अपने प्राइवेट जेट में बिठाकर अपने घर जाने के लिए निकलती है। जाते वक्त वो एस्टर को कुछ फोटोज दिखाती है और बोलती है कि ये एलन है तुम्हारे पापा। एस्टर ये देखकर बहुत खुश हो जाती है और एलन उसे बहुत हैंडसम लगता है और वो उसे पसंद करती है। भाई की भी फोटो देखकर एस्टर खुश हो जाती है और नानी की फोटो देखकर बोलती है कि वो नानी से मिलना चाहती है। तो ट्रिशिया बोलती है कि तुम यही थी तभी वो गुजर गई। ये सुनकर एस्टर चुप हो जाती है। अगले सीन में एस्टर और ट्रिशिया जेट से उतरते हैं और ट्रिशिया उसके बाल सेट करने लगती है तो एस्टर उसे रोकती है और आगे से कभी भी उसके बाल को हाथ न लगाए ये बोलती है। ये सुनकर ट्रिशिया नाराज हो जाती है और उसे एलन और उसका भाई गनर से मिलने के लिए लेकर जाती है। इतने साल बाद एस्टर से मिलकर एलन बहुत खुश हो जाता है और उसके बाद उसे उनके घर ले जाता है। एलन का घर बहुत ही बड़ा होता है। ट्रिशिया एस्टर को उसकी रूम दिखाने के लिए ले जाती है और उसे वहां आराम करने के लिए बोलती है।
अगले सीन में दिखाते हैं कि एस्टर और उसकी माँ एक साइकेट्रिक के पास जाते हैं क्योंकि ट्रिशिया को पता लगाना था कि एस्टर इतने दिन कहाँ थी। डॉक्टर उसे पूछती है तो एस्टर डॉक्टर को बोलती है कि वो अभी कंफर्टेबल नहीं है और डॉक्टर के पीछे एक पैरट होता है। एस्टर उस पैरट को उसके नाम से पुकारती है। ये सुनकर डॉक्टर हैरान हो जाती है और उसे बाहर भेजकर ट्रिशिया को अंदर बुलाती है और बोलती है कि ये पैरट पहले मेरे पास नहीं था, एक बर्ड था, उसके नाम से उसने इस पैरट को बुलाया। इन दोनों की ये बातें एस्टर सुनती है और गुस्से में अंदर आ जाती है। ट्रिशिया उसे घर ले जाती है और घर जाकर एलन उसे अपने स्टूडियो में लेकर जाता है, उसे अपनी पेंटिंग दिखाता है। ये देखकर एस्टर बहुत खुश हो जाती है। एलन उसे अपना नया क्रिएशन दिखाता है जिससे लाइट बंद करके भी तस्वीर चमकने लगती है। एस्टर एलन से बहुत इम्प्रेस हो जाती है और एस्टर भी एलन से बोलती है कि मैं भी तुम्हारी तस्वीर बनाती हूँ और वो एलन की तस्वीर बनाती है। वही सीन शिफ्ट हो जाता है। अगले सीन में दिखाते हैं कि एस्टर अपने रूम में कपड़े बदल रही होती है, तभी वहाँ ट्रिशिया आती है और एस्टर की पर्सनल डायरी को हाथ लगाती है। तो एस्टर उसके हाथ से वो डायरी छीन लेती है और उसे गुस्सा होकर बोलती है कि उसके पर्सनल चीज़ों को हाथ न लगाए, आगे से रूम के अंदर आने के लिए उसकी परमिशन ले। ये सुनकर ट्रिशिया को बहुत बुरा लगता है और वो वहां से चली जाती है। अगले सीन में सब डिनर टेबल पर डिनर कर रहे होते हैं तो एस्टर पहली बार ट्रिशिया को मम्मा बुलाती है। ये सुनकर ट्रिशिया खुश हो जाती है। तभी वहां एक पुलिस ऑफिसर आ जाता है और तभी एस्टर बहाना बनाकर अंदर जाती है और अंदर से उनकी बातें सुनती है। पुलिस ऑफिसर बोलता है कि उसे लगता है कि ये एस्टर नहीं है, इसलिए मैं उसे चेक करने के लिए यहाँ आया हूँ। और एस्टर तभी बाहर आती है और ये सब लोग अपना टॉपिक बदल देते हैं। अगले सीन में दिखाते हैं कि एस्टर भागने की तैयारी करती है। वो एलन के घर से बहुत सारी ज्वेलरी चुरा कर भागती है, पर बाहर जाकर उसका ध्यान एलन के स्टूडियो पर जाता है जहां वो पेंटिंग कर रहा होता है। एस्टर एलन को पसंद करने लगी थी और वो उसे पाना चाहती थी, इसलिए वो अपना डिसीजन बदल देती है और उसके घर वापस जाती है। आगे सुबह का सीन दिखाते हैं जहां ट्रिशिया जॉगिंग के लिए जाती है और बाहर जाकर वो अपने बेटे की बचपन की फोटो देखती है तो उसे कुछ महसूस होने लगता है और उसे लगता है कि ये एस्टर नहीं है। अगले सीन में दिखाते हैं कि एलन अपनी बेटी के वापस आने की खुशी में ट्रिशिया को डेट पर लेकर जा रहा है, पर उससे पहले वो दोनों इंटीमेट हो जाते हैं।
और ये सब कुछ एस्टर चुपके से देखती है और ये देखकर उसे ट्रिशिया पे बहुत गुस्सा आ जाता है, क्योंकि एस्टर एलन को पसंद करने लगी थी। और गुस्से में आकर एस्टर ट्रिशिया का ड्रेस फाड़ देती है, जिसकी वजह से वो डेट पर ना जाए। ट्रिशिया फटा हुआ ड्रेस देखकर परेशान होती है। तब एलन उसे बोलता है दूसरा ड्रेस पहनो, हम डेट पर जरूर जाएंगे, और वो डेट पर निकल जाते हैं। अब घर पर उसका भाई गनर और एस्टर दोनों ही होते हैं। एस्टर गनर से आगे क्या करेंगे ऐसा बोलती है, तो गनर अपने दोस्तों को बुलाकर पार्टी करता है और एस्टर को अंदर जाने के लिए बोलता है। एस्टर को गुस्सा आता है और वो गनर को गाली भी देती है। तभी वहाँ पुलिस वाला आदमी आता है और वो उसके पेरेंट्स कहाँ गए पूछता है, तो गनर बोलता है वो डिनर के लिए गए हैं। तब पुलिस वाला उसे वॉशरूम यूज करने के लिए परमिशन लेता है और वॉशरूम के बहाने अंदर जाकर एस्टर के रूम में जाता है और उसकी एक चीज लेता है जिस पर एस्टर के फिंगरप्रिंट है। पुलिस वाले की ये सब हरकत एस्टर देख लेती है और उस पुलिस वाले का पीछा करती है। तभी यहाँ घर पर एलन और ट्रिशिया आती है। ट्रिशिया एस्टर से मिलने के लिए उसके रूम में जाती है तो वो रूम में उसे दिखाई नहीं देती। उसके बाथरूम का नल चालू होता है तो ट्रिशिया को लगता है कि वो बाथरूम में होगी, तो ट्रिशिया उसके रूम में बैठकर वो एस्टर की पर्सनल डायरी पढ़ने लगती है और उसे एस्टर के बारे में सब कुछ पता चल जाता है। आगे दिखाते हैं कि वो पुलिस वाला एस्टर के फिंगरप्रिंट चेक करता है तो उसे पता चलता है कि ये एस्टर नहीं है। तभी पीछे से आकर एस्टर उस पर हमला कर देती है और तभी वहां ट्रिशिया आकर पुलिस वाले को गन से शूट कर देती है। उसने ऐसा करने की वजह एस्टर पूछती है तो ट्रिशिया उसे बताती है कि मुझे पता है तुम एस्टर नहीं हो, क्योंकि एस्टर चार साल पहले ही मर चुकी है और उसे मेरे बेटे गनर ने ही मारा है और ये बात मैंने एलन से छुपाई है क्योंकि वो हमें घर से बाहर निकाल देता। हमने उसे बताया था कि वो किडनैप हो गई है। ट्रिशिया एस्टर से बोलती है कि तुम एकदम सही समय पर आई हो, एलन भी तुम्हें देखकर खुश है और मैं नहीं चाहती कि एलन को सच पता चले। और एस्टर उसकी बातों को मानती है और वो दोनों मिलकर उस पुलिस वाले की बॉडी को ठिकाने लगाते हैं और ट्रिशिया एस्टर को घर लेकर जाती है। अगले सीन में दिखाते हैं कि ट्रिशिया गनर को एस्टर का सब सच बताती है तो गनर तो गनर बोलता है कि वो साइको है तो उसका अपने घर में रहना सेफ नहीं है। ट्रिशिया उसे समझाती है कि एलन उससे बहुत प्यार करता है, इसलिए चुप रहो, हम उसे प्लान करके मारेंगे। आगे सुबह का सीन दिखाते हैं जिसमें वो सब फैमिली साइकियाट्रिस्ट के पास जाने वाले होते हैं क्योंकि उन्हें एस्टर को चेक करना था कि वही असली एस्टर है। पर ट्रिशिया पहले ही एस्टर को एस्टर की बचपन की बातें बताती है, जिसकी वजह से एस्टर साइकेट्रिक के सब सवाल के जवाब देती है और एलन को विश्वास हो जाता है कि वही एस्टर है। अगले अगले सीन में दिखाते हैं कि एस्टर से मिलने के लिए कुछ दोस्त आने वाले होते हैं और ट्रिशिया उसे रेडी करती है और उन लोगों के सामने अच्छा बर्ताव करने के लिए कहती है और एस्टर से मिलकर सब लोग बहुत खुश हो जाते हैं। रात को एस्टर सोने के लिए उसके रूम में आती है तो उसके पीछे उसका भाई गनर भी आता है और वो एस्टर से बोलता है कि वो उसकी बहन नहीं है, वो ये जानता है और वो एस्टर को उसके अंडर रहने के लिए बोलता है और उसकी बात न मानने पर वो उसे उसकी बहन की जैसे ही मार डालेगा ऐसा बोलता है और गनर एस्टर पर जबरदस्ती करने लगता है। एस्टर गनर को जोर का थप्पड़ लगाती है और गनर वहां से चला जाता है। आगे दिखाते हैं कि ट्रिशिया एस्टर को मारने का प्लान बनाती है। वो एस्टर के खाने में जहर मिला देती है, पर एस्टर नीचे आकर एलन से कहती है कि उसे भूख नहीं है, तो ट्रिशिया बोलती है कि रूम में बैठकर तुम आराम से खाओ। एस्टर खाना रूम में ले जाती है और वो खाना एक चूहे को खिलाती है। तभी वहाँ एलन आकर एस्टर को उसके स्टूडियो ले जाता है। उसको उसे एक नई पेंटिंग दिखानी थी जो एग्जीबिशन में लगने वाली थी। एस्टर स्टूडियो में एलन के नज़दीक आने की कोशिश करती है, पर एलन को वो एक बेटी का प्यार लगता है और वो वहाँ से चला जाता है। तभी वहाँ ट्रिशिया आती है और एस्टर से कहती है कि एलन कभी भी तुम्हारा नहीं हो सकता। अगला सीन सुबह का दिखाते हैं जिसमें एस्टर उठती है और देखती है कि चूहा खाना खा के मर गया है। तब एस्टर के समझ में आ जाता है कि उसको मारने की साजिश ट्रिशिया कर रही है। अगले सुबह एस्टर सबसे जल्दी उठती है और सबके लिए खाना बनाती है। एलन ये देखकर बहुत खुश हो जाता है। एस्टर ट्रिशिया के लिए उसके पसंद की ड्रिंक देती है तो ट्रिशिया बोलती है वो ड्रिंक खुद बनाएगी, पर एलन वही ड्रिंक पीने के लिए उसे बोलता है जो एस्टर ने बनाई है। ट्रिशिया एक घूंट पीती है और उसको उसका टेस्ट कुछ अलग लगता है। वो बेसिन में उस ड्रिंक को डालती है, तब उसे दिखता है कि उस ड्रिंक में मरे हुए चूहे की बॉडी है। तो ट्रिशिया समझ जाती है कि खाना एस्टर ने नहीं खाया, चूहे ने खाया है और चूहा मर गया है और वही सीन बंद हो जाता है। अगले सीन में दिखाते हैं कि सब फैमिली एलन को छोड़ने के लिए रेलवे स्टेशन पर जाते हैं। एलन एक एग्जीबिशन में अपनी पेंटिंग लेकर जा रहा होता है। एलन जाने के बाद वहाँ एक ट्रेन आती है और तभी एस्टर ट्रिशिया और उसके बेटे को धक्का देने की कोशिश करती है, पर तभी बीच में एक आदमी आ जाता है और उसका प्लान फेल हो जाता है। एलन को गाड़ी में बिठाकर वो घर जा ही रहे होते हैं, तभी एस्टर ट्रिशिया का पर्स चुरा कर भागने लगती है। उसका बेटा उसे रोकने की कोशिश करता है, पर एस्टर उसकी आंखों में एक स्प्रे मारती है और भाग जाती है। एस्टर को लगता है अब वो बहुत दूर आ गई है, पर ट्रिशिया उसकी कंप्लेंट पुलिस से करती है और एक जगह पर पुलिस उसे पकड़ते हैं और ट्रिशिया को लेकर जाने के लिए बोलते हैं।
ट्रिशिया उसे लेकर जाती है और उसे मारने की कोशिश करती है, पर एस्टर उसे धक्का देकर भागती है। तभी गनर उसके पीछे भागता है और उसे सीढ़ियों से नीचे गिरा देता है। उनको लगता है अब वो मर गई। तभी एलन का फोन आता है। वो ट्रिशिया से कहता है कि पुलिस का फोन आया था, एस्टर कैसी है? तब ट्रिशिया बोलती है, इधर सब कुछ ठीक है, तुम चिंता मत करो। पर एलन बोलता है, मैं आ रहा हूँ। ये सुनकर ट्रिशिया डर जाती है। वो और उसका बेटा एस्टर की बॉडी को ठिकाने लगाने की सोचते हैं। गनर उसके पास जाता है, तभी एस्टर चाकू से उस पर हमला कर देती है और उसे मार देती है। बेटे की मौत देखकर ट्रिशा बहुत गुस्सा हो जाती है और एस्टर पर हमला कर देती है। वो दोनों जोर जोर से लड़ाई करती है, जिससे घर में आग लग जाती है और पूरा घर जलने लगता है। ये दोनों लड़ते लड़ते छत पर जाती है और दोनों छत से फिसल जाती है और छत को पकड़कर लटकती है। तभी एलन आता है और इन दोनों को छत पर लटकता देखकर बचाने के लिए जाता है। तब ट्रिशिया एलन को बताती है कि ये असली एस्टर नहीं है, ये साइको औरत है। और एस्टर मासूमियत से एलन से बोलती है, पापा बचाओ। तो एलन ट्रिशिया का हाथ छोड़ देता है और एस्टर को बचाने के लिए जाता है। एस्टर को बचाकर ऊपर खींचता है। तभी एस्टर के नकली दांत निकलते हैं। ये देखकर एलन उसको पूछता है कि कौन हो तुम? तब वो बताती है कि उसका नाम लीना है और वो एलन से बहुत प्यार करती है। पर एलन गुस्सा होकर बोलता है कि मैं तुमसे प्यार नहीं करता हूँ। ये सुनकर लीना को गुस्सा आता है और वो एलन को धक्का देती है, जिसकी वजह से वो नीचे गिर जाता है और मर जाता है। उसके बाद वहाँ पुलिस आ जाती है और वो लीना को ऑर्फनेज में ले जाते हैं और इस घटना को एक एक्सीडेंट मानते हैं। कुछ दिन बाद ऑर्फनेज में एक कपल आता है और वो कपल लीना को एडॉप्ट करता है। दोस्तों, ये वही कपल होता है जो ऑर्फन वन मूवी में दिखाया गया था, क्योंकि ये मूवी ऑर्फन मूवी का सीक्वल है और यही मूवी एंड हो जाती है। दोस्तों, आपको ये मूवी कैसी लगी ये मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अभी के लिए मैं आपसे विदा लेती हूँ। जल्द ही आऊँगी ऐसी ही बढ़िया थ्रिलर कहानी।